हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? मैं मोइन पठान एक बार फिर से आप सब लोगों के सामने। और जैसे कि हम सबको पता है कि सीयूईटी के एप्लीकेशन फॉर्म बड़ी जल्दी आने वाले हैं। 19 फरवरी की डेट है हमारे पास कि 19 फरवरी को एप्लीकेशन फॉर्म आ सकते हैं और उसके बाद से हड़बड़ी में बड़ी जल्दी बच्चे सारे के सारे एग्जाम फॉर्म्स भरने स्टार्ट कर देंगे। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर ये आती है कि बच्चे सबसे बड़ी गलती जो करते हैं वो है सही यूनिवर्सिटी और सही कोर्स सिलेक्ट नहीं करते। तो आज आप लोगों के लिए मैं कुछ मैं पांच यूनिवर्सिटीज ऐसे लेकर आया हूँ जिसको आप लोग टारगेट कर सकते हो। हालांकि हमारे पास बहुत सारी यूनिवर्सिटीज है, लेकिन पांच यूनिवर्सिटीज ऐसे लेकर आया हूँ जो जिसको आप लोग टारगेट कर सकते हो, है ना, और कौन सा कोर्स टारगेट कर सकते हो वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप सबका स्वागत करता हूँ मैं Humanities Adda247 पर। अब देखिए, अगर हम लोग बात करें, ये मैंने C U T dot Samarth dot A C dot in खोला हुआ है और इसमें हम लोग जैसे यूनिवर्सिटीज़ पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ आ जाती है। जैसे कि आप लोगों को दिख रहे होंगे यहाँ पर बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ है, है ना, अराउंड अराउंड ढाई सौ से भी ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ है हमारे पास यहाँ पर। और यूनिवर्सिटी टाइप भी हम लोगों को दे रखा है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी को टारगेट करना है आप लोगों को, स्टेट को करना है, डीम को करना है, प्राइवेट को करना है, या किसी और यूनिवर्सिटी अगर आपके माइंड में कुछ है तो आप लोग किसी भी यूनिवर्सिटी को टारगेट कर सकते हो जो कि सीयूईटी के थ्रू एडमिशन देती है, है ना। मेरा पर्सनली आप लोगों को एक सजेशन सजेशन रहेगा कि आप लोग सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए जाइए, है ना। बाकी कोई स्पेसिफिक स्टेट यूनिवर्सिटी आप लोगों के दिमाग में है तो आप लोग उसके लिए भी जा सकते हैं। ये जो वीडियो मैंने आप लोगों के लिए बनाया है ये कंप्लीटली सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए कि कौन सा सेंट्रल यूनिवर्सिटी आप लोग टारगेट कर सकते हो और कौन सी टॉप फाइव कंसिस्टेंट यूनिवर्सिटीज़ है जो परफॉर्म भी अच्छा करती है और जहाँ से आप लोगों को बहुत ज़्यादा एक्सपोजर मिलने वाला है। तीन तो ऑफकोर्स दिल्ली में ही है, ठीक है, और एक अपन दो अपन बात करेंगे जो कि यूपी में है, ठीक है। तो आज जिसके बारे में बात करने वाले कौन से कौन से कोर्सेज के ऊपर आप लोग टारगेट कर सकते हो, क्या सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन रहने वाला है, आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला यूनिवर्सिटी जिसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं वो है यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद। बहुत रिनाउंड यूनिवर्सिटी है, अच्छी यूनिवर्सिटी है और इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए क्या क्या क्राइटेरिया रहने वाला है आप लोगों के पास, कौन से कौन से कोर्सेज प्रोवाइड करता है आप लोग देख सकते हो इसमें। लेकिन मुझे जो इसका रिनाउंड कोर्स लगता है वो है बी एल एल बी, ठीक है। तो अगर आप लोग बी एल एल बी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं या बी एल एल बी आप लोगों को परसीव करना है तो आप लोग इलाहाबाद यूनिवर्सिटी को ज़रूर अपने दिमाग में रखना। B L L B honours के लिए ये क्या मांग रहा है, कुछ नहीं मांग रहा, ये सिर्फ और सिर्फ बात करेगा कि आप लोगों को चाहिए एक लैंग्वेज, कोई भी लैंग्वेज, इंग्लिश ले लो आप लोग, है ना, इंग्लिश लैंग्वेज ले लो। उसके साथ साथ आप लोगों के पास डोमेन में लीगल स्टडीज़ होना चाहिए और जीटी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जीटी अगर आप लोग अपने पास रखते हो, आप लोग एक डोमेन रखते हो लीगल स्टडीज़ का, और अगर आप लोग एक लैंग्वेज रखते हो इंग्लिश, हिंदी, जो भी आप लोगों को ठीक लगे। यहाँ पर इन्होंने क्या लिखा है, select minimum one from either English और हिंदी, हिंदी या इंग्लिश में से एक लैंग्वेज आप लोगों को चूज करना है तो आप लोगों को आप लोग बी एल एल बी का कोर्स कर सकते हो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से। बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है, बहुत इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी है, आप लोग यहाँ पर एडमिशन ले सकते हो बी एल एल बी के लिए। और भी कोर्सेज है वो आप लोग चेक कर लेना, लेकिन मेरे हिसाब से यहाँ का बी एल एल बी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरी यूनिवर्सिटी जिसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं या चौथी नंबर की यूनिवर्सिटी जिसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं वो है बहुत रिनाउंड यूनिवर्सिटी है ना, हमेशा टॉप थ्री में रहने वाली यूनिवर्सिटी, ठीक है, बहुत चर्चित यूनिवर्सिटी जिसका नाम है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी। तो अगर आप लोग परसीव करना चाहते हैं कोई भी फॉरेन लैंग्वेज का कोर्स तो आप लोग जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी को ज़रूर, जेएनयू को आप लोग टारगेट कर सकते हो। अगर आप लोगों का इंटरेस्ट है क्या करने में, अगर आप लोगों का इंटरेस्ट है बी ऑनर्स पश्तो में करने में, जर्मन में करने में, जैपनीज़ में करने में, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, है ना, पर्शियन करने में, या फिर आप लोग इंटरेस्टेड है किस चीज़ में, अरबिक करने में, ठीक है, तो जितने भी फॉरेन लैंग्वेजेस हैं उसके कोर्सेज इसमें दिया हुआ है, ठीक है। जैपनीज़ है अपने पास, और क्या है अपने पास देखिए ज़रा, और क्या है, कोरियन अगर आप लोगों को करना है। और ऐसा नहीं है कि इसमें जॉब्स नहीं है, बहुत सारी जॉब्स आती है इसमें, ठीक है। और आप लोग इंटरनेशनली भी चाइनीज़, अगर आपको बी ऑनर्स चाइनीज़ करनी है तो जेएनयू में एडमिशन लेने के लिए सिंपल सा क्राइटेरिया है कि आप लोगों के पास क्या होना चाहिए, आप लोगों के पास इंग्लिश होनी चाहिए और आप लोगों के पास जीटी होना चाहिए, मतलब एक लैंग्वेज और जीटी के बेसिस पे जेएनयू में आप लोग फॉरेन लैंग्वेज कोर्सेज कर सकते हैं। आप लोग जेएनयू को टारगेट ज़रूर करना अगर आप लोग फॉरेन लैंग्वेजेस करना चाहते हैं तो, ठीक है। बाकी ये करवाता नहीं है, ठीक है। तो फॉरेन लैंग्वेजेस के लिए जेएनयू अपने माइंड में ज़रूर रखना और ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आप लोगों को याद रखना है जीटी प्लस इंग्लिश का, ठीक है। अच्छा, अगर हम लोग बात करें किसकी, तीसरे नंबर पे हम लोग एक और ख़तरनाक यूनिवर्सिटी की बात करने वाले हैं जो आप लोग टारगेट कर सकते हो, ठीक है। और तीसरी यूनिवर्सिटी बहुत रिनाउंड यूनिवर्सिटी है ना, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के टाइम पीरियड में बनी हुई यूनिवर्सिटी, 1920 में ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में बनी हुई जो यूनिवर्सिटी है उसको आप लोग टारगेट कर सकते हो। टॉप थ्री में रहने वाली यूनिवर्सिटी हमेशा जामिया मिलिया इस्लामिया को आप लोग टारगेट कर सकते हो। जामिया मिलिया इस्लामिया में बहुत सारे कोर्सेज तो नहीं प्रोवाइड कर रही है, लेकिन जिसको भी बी ऑनर्स करना है हिंदी में, बी ए संस्कृत करनी है जिसको जी जिसको बी ए ऑनर्स करना है फ्रेंच में, और जिसको स्पेनिश करनी है, जिसको इकोनॉमिक्स करनी है, हिस्ट्री करनी है, तो अगर आप लोग आर्ट्स के स्टूडेंट्स हैं और अगर आप लोग जामिया में से करना चाहते हैं तो इकोनॉमिक्स और हिस्ट्री आप लोग आप लोगों के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन रहने वाला है अगर आप लोगों के पास हिस्ट्री या इकोनॉमिक्स में से है। और इसकी एलिजिबिलिटी बहुत सिंपल है, ये कहता है कि तुम्हें हिस्ट्री ऑनर्स में एडमिशन चाहिए, चाहिए हिस्ट्री ऑनर्स में एडमिशन, हिस्ट्री का एग्जाम दो, हिस्ट्री में अच्छे मार्क्स ले आओ, जामिया जामिया के दरवाजे तुम्हारे लिए खुले हुए, ठीक है। इकोनॉमिक्स करनी है तुम्हें, सिर्फ इकोनॉमिक्स, ठीक है। डी में इकोनॉमिक्स ऑनर्स करने के लिए तुम्हारे पास मैथ्स होना जरूरी है, लेकिन जामिया कहता है कि अगर तुम्हें इकोनॉमिक्स करनी है तो सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमिक्स का एग्जाम दो, इकोनॉमिक्स के एग्जाम में अच्छे मार्क्स ले आओ, जामिया के दरवाजे तुम्हारे लिए खुले हुए, ठीक है। तो इकोनॉमिक्स ऑनर्स, बी ऑनर्स जो बच्चे टारगेट कर रहे हैं तो वो लोग जामिया मिलिया इस्लामिया को ज़रूर अपने सब्जेक्ट मतलब अपने यूनिवर्सिटी सिलेक्शन में रखना, ठीक है। इसके साथ साथ बीएससी के भी बहुत सारे कोर्सेज प्रोवाइड कर रहा है ये, बीएससी बायोटेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर रहा है, बीवॉक सोलर एनर्जी के लिए आप लोग फिजिक्स आप लोगों के पास रहनी चाहिए। इसके साथ साथ अगर आप लोगों को टर्किश ऑनर्स वगैरह करना है तो आप लोग आप लोगों को सिर्फ जनरल टेस्ट देना है। केमिस्ट्री ऑनर्स के लिए या बीएससी केमिस्ट्री के लिए आप लोग केमिस्ट्री के लिए चले जाइए। बीएससी मैथमेटिक्स के लिए आप लोगों के पास मैथ्स होना चाहिए। बीएससी कोरियन के लिए आप लोग जनरल टेस्ट दीजिए। बीए पर्शियन करनी है तो जनरल टेस्ट और बीए उर्दू करनी है तो उर्दू का एग्जाम आप लोगों को देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये तीन यूनिवर्सिटीज़ है जिसके बारे में हम लोगों ने बात करी। तो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से हम लोग क्या करेंगे, बी एल एल बी करेंगे। जे एन यू से हम लोग टारगेट करेंगे फॉरेन लैंग्वेजेस को अगर आप लोग करना चाहते हो। जामिया से बहुत जिसको बीएससी केमिस्ट्री, बीएससी फिजिक्स वगैरह करनी है तो जामिया को टारगेट कर सकता है। जिसको बीए ऑनर्स हिस्ट्री करनी है, बीए ऑनर्स इकोनॉमिक्स करनी है, जामिया आप लोगों के लिस्ट में ज़रूर ज़रूर होना चाहिए, ठीक है। चौथी यूनिवर्सिटी जिसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, again one of the renowned यूनिवर्सिटी ऑफ इंडिया जिसकी हम लोग बात करेंगे, जो कि है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, ठीक है। तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी बनारस में पड़ती है, है ना, वाराणसी में पड़ती है, बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है, टॉप फाइव में हमेशा इसका रैंक होता है। और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की अगर हम लोग बात करें तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से आप लोग कोई भी टेस्ट कर सकते, मतलब बीए कर सकते हो। एक तो बीए का ऑप्शन दे रहा है ये BA honours in social sciences, और BA honours in social sciences में ये आप लोगों को क्या क्या प्रोवाइड कर रहा है, ये आप लोग प्रोवाइड कर रहा है economics honours, history honours, political science honours, sociology honours, psychology honours, mathematics, statistics, geography, ये सारे के सारे ऑनर्स आप लोग यहाँ से कर सकते हो। और मांग क्या रहा है, ये बोल रहा है कि भैया तुम्हें लैंग्वेज सिलेक्ट करना है इंग्लिश या हिंदी में से एक, आप लोगों को जनरल टेस्ट देना पड़ेगा। तो लैंग्वेज और जनरल टेस्ट के बेसिस पे ये डोमेन मांग ही नहीं रहा। तुम्हें हिस्ट्री ऑनर्स में एडमिशन चाहिए, तुम्हें किसमें पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स में एडमिशन चाहिए, साइकोलॉजी में चाहिए, सोशियोलॉजी में चाहिए। ये कह रहा है कि मुझे डोमेन की ज़रूरत नहीं है, इंग्लिश और जीटी या हिंदी एंड जीटी का कॉम्बिनेशन बनाइए, हिंदी और जीटी का एग्जाम दीजिए, और अगर तुम्हारे मार्क्स अच्छे आते हैं तो तुम्हें तुम्हारा डिजायर्ड कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। तो B honours social social science से जो भी करना चाहता है तो वो इसको टारगेट कर सकता है। अगर आप लोगों को शास्त्र में ऑनर्स करना है तो शास्त्रीय ऑनर्स करने के लिए बी ए इन शास्त्र करनी है आप लोगों को, तो आप लोगों के पास संस्कृत होना इंपॉर्टेंट है, संस्कृत का एग्जाम देना है बस आप लोगों को। B L L B again बहुत अच्छा है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का, तो सी यू टी के थ्रू आप लोग B L L B Banaras Hindu university से कर सकते हो। और ये करने के लिए आप लोगों के पास क्या होना चाहिए, आप लोगों के पास इंग्लिश या हिंदी में से एक लैंग्वेज होनी चाहिए, आप लोगों के पास लीगल स्टडीज़ होनी चाहिए, और आप लोगों को जीटी देना पड़ेगा। सेम इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की और इसकी दोनों की एलिजिबिलिटी सेम है फॉर बी एल एल बी। तो बी एल एल बी और बी ए आप लोग टारगेट कर सकते हो, है ना, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का। इसके साथ साथ B S C mathematics honours भी है, B S C mathemat B S C honours biology भी है, बी एस सी एग्रीकल्चर, जो भी बच्चे B S C honours agriculture करना चाहते हैं तो one of the renowned courses है ये बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का, तो आप लोग यहाँ इसको टारगेट कर सकते हो। और इसके लिए आप लोगों के पास क्या होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथ्स होना चाहिए या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायो होना चाहिए, तो आप लोग इसको क्या कर सकते हो, आप लोग बीएससी एग्रीकल्चर परस्यू कर सकते हो, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छी यूनिवर्सिटी है, बहुत बढ़िया यूनिवर्सिटी है, बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, है ना, सबका ही अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में कहीं पर भी उन्नीस बीस का फ़र्क होगा, लेकिन सारी यूनिवर्सिटीज़ बढ़िया है, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं जो सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करती है यूनिवर्सिटी, क्योंकि इसमें दिल्ली आता है, है ना, तो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली, ठीक है। तो आप लोग यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के ऊपर क्लिक कर सकते हैं और यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में आप लोगों को क्या पता चलेगा कि अनगिनत कोर्सेज करवा रहा है, जितने कोर्सेज करना है उतने कोर्सेज। अच्छा, यहाँ पर एलिजिबिलिटी थोड़ी सी अलग हो जाएगी, ठीक है। वैसे मैं तुम तुम लोगों को बता ही दूंगा कि कौन सी एलिजिबिलिटी या कौन सा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन से तुम लोग मैक्सिमम कोर्सेज ले सकते हो delhi university में। लेकिन अगर हम लोग बात करें तो ये कुछ लिस्ट वन और लिस्ट टू दे रहा है हम लोगों को, लिस्ट बी वन और लिस्ट बी टू दे रहा है। लिस्ट वन जो है हमारे पास लैंग्वेज वाला सेक्शन है, लिस्ट बी वन में ये कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स दे रहा है। जैसे अगर आप लोग ह्यूमैनिटीज़ के स्टूडेंट हो तो हिस्ट्री कोर सब्जेक्ट्स है ना, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, वो बी वन में आ जाएगा आप लोगों के। और अगर आप लोग क्या हो, साइंस के स्टूडेंट हो तो physics, chemistry, maths, bio, commerce के स्टूडेंट हो तो आप लोगों के पास बी एस टी, अकाउंट्स, ठीक है, ये आपके कोर सब्जेक्ट्स में आ जाएगा।
बी टू में कुछ अलग सब्जेक्ट्स दे रहा है, जैसे फिजिकल एजुकेशन दे रहा है, फाइन आर्ट्स दे रहा है, ठीक है, एग्रीकल्चर दे रहा है, तो ये भी आप लोग डोमेन में ले सकते हो डी यू के लिए, है ना। तो डी यू के लिए आप लोग डोमेन में जो एक सब्जेक्ट ले सकते हो वो agriculture, engineering graphics, entrepreneurship, fine arts, visual arts, knowledge tradition and practices of India, mass media, mass communication, performing arts, physical education, NCC, yoga, teaching aptitude, ये सब कुछ ले सकते हो। लेकिन सबसे पहली लाइन आप लोगों को यहाँ पर जरूर याद रखनी है, क्या बोल रहा है ये, candidate must, must appear in CUET UG 2024 in the languages domain specific subjects in which he she is appearing or has passed in class 12th। तो जो आप लोगों के पास बोर्ड ट्वेल्थ के बोर्ड में जो आप लोगों के पास सब्जेक्ट्स थे वही सब्जेक्ट्स आप लोगों को रखने हैं यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के लिए। तो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली बहुत सारे कोर्सेज करवा रहा है, जैसे कि आपको पता है बीएससी एंथ्रोपोलॉजी दिख रहा है हम लोगों को, बीएससी बायोलॉजिकल साइंस दिख रहा है, बीएससी बॉटनी दिख रहा है, जूलॉजी दिख रहा है, ठीक है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इसके साथ साथ अपने को बीएससी फिजिक्स, पॉलीमर साइंस दिख रहा है, ठीक है। अगर हम लोग बात करें किसकी, अगर हम लोग बात करें बीएससी मैथमेटिक्स, बीएससी स्टैटिस्टिक्स भी कर सकते हो आप लोग। थोड़ा सा मैं आर्ट्स वाले बच्चों की तरफ लेकर चलता हूँ आप लोगों को, तो बीए इन पंजाबी आप लोग कर सकते हो, बीए इन पर्शियन आप लोग कर सकते हो, बीए इन फ्रेंच आप लोग कर सकते हो, बीए इन जर्मन आप लोग कर सकते हो, बीए इन फिलोसॉफी आप लोग कर सकते हो, बीए इन जर्नलिज्म आप लोग कर सकते हो, बीए ऑनर्स कर सकते हो आप लोग सोशल साइंसेज में, और सोशल साइंसेज में बहुत सारी चीज़ें आएगी, BA honours in political science वगैरह कर सकते हो। तो जनरल आप लोगों के पास जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होगा इसके लिए वो क्या रहने वाला है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो अगर आप लोग बीए करना चाहते हो, बीए अगर आप लोग बीए ऑनर्स करना चाहते हो या बीए प्रोग्राम करना चाहते हो, तो आप लोगों के पास जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन रहने वाला है वो कुछ इस तरीके का रहने वाला है। एक लैंग्वेज आप लोगों को लेनी है, है ना, एक लैंग्वेज प्लस तीन डोमेन लेने हैं आप लोगों को, और इससे आप लोगों का काम बन जाएगा। तीन डोमेन में आप लोग कोई भी तीन डोमेन ले सकते हो, है ना। इसमें आप लोगों के पास पॉलिटिकल साइंस हो सकता है, इसके इसमें आप लोगों के पास अगर पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स करना है तो पॉलिटिकल साइंस रखना पड़ेगा, इकोनॉमिक्स ऑनर्स करना है तो मैथ्स रखनी पड़ेगी, याद रखना, ठीक है। इकोनॉमिक्स और मैथ्स दो सब्जेक्ट तो यही हो जाएंगे आप लोगों के। अगर आप लोगों को क्या करना है, ज्योग्राफी ऑनर्स करना है तो ज्योग्राफी आप लोगों के पास होना ज़रूरी है, है ना। किसी भी तीन सब्जेक्ट का सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आप लोग पढ़ रख सकते हो। अगर आप लोगों को एग्रीकल्चर में करना है बीएससी वगैरह, तो आप लोगों के पास दो सब्जेक्ट्स कौन से, पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री और तीसरा फिर एग्रीकल्चर होना चाहिए, ठीक है। अगर आप लोगों को फाइन आर्ट्स में जाना है आगे, तो फाइन आर्ट्स में आगे जाने के लिए फिर आप लोगों को हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और तीसरा सब्जेक्ट जो है वो फाइन आर्ट्स रखना पड़ेगा, क्योंकि तीन सब्जेक्ट से ज़्यादा अपन नहीं ले सकते, तो ये भी याद रखना है अपने को। तो बीए प्रोग्राम करना है, बीए ऑनर्स करना है, तो एक लैंग्वेज तीन डोमेन आप लोगों के पास होने चाहिए। तीन डोमेन आप लोगों के पास कौन से होंगे ऑफकोर्स, तो बीए बीए ऑनर्स करने के लिए आप लोगों के पास एक मान लो आप लोगों ने इंग्लिश ले लिया, एक हिस्ट्री ले लिया, एक पॉलिटिकल साइंस ले लिया, एक ज्योग्राफी ले लिया, तो इससे आप लोगों का काम बन जाएगा। अगर आप लोगों को बीकॉम वगैरह करना है तो बीकॉम बीकॉम ऑनर्स करने के लिए या फिर बीकॉम प्रोग्राम करने के लिए आप लोग इंग्लिश रख सकते हो अपने पास, और इंग्लिश के साथ साथ आप लोग क्या आ, तीन डोमेन कोई भी रख सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे आप लोग क्या कर सकते हो, इकोनॉमिक्स रख सकते हो अपने पास, आप लोग बीएससी रख सकते हो, अकाउंट्स रख सकते हो, तो इससे आप लोगों का सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बन जाएगा। अगर आप लोग बीएससी साइंस स्टूडेंट है, आप लोगों को बीएससी ऑनर्स करना है, ठीक है, तो आप लोग क्या कर सकते हो, आप लोग रख सकते हो अपने पास इंग्लिश, और इंग्लिश के साथ साथ आप लोग पीसीएम या पीसीबी का सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बना सकते हो, ठीक है। तो ये पांच यूनिवर्सिटीज़ है जिसको आप लोगों को रखना ही रखना है आप लोगों के यूनिवर्सिटी लिस्ट में, ठीक है। मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट करिए, जितनी ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ हो सके उतनी ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट करिए, लेकिन ये पांच यूनिवर्सिटीज़ आप लोगों के पास होनी चाहिए। इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटीज़ है, अच्छी यूनिवर्सिटीज़ है। हाँ, आप लोगों को फॉरेन लैंग्वेज कोर्स करना ही नहीं है फिर जे एन यू मत डालना, है ना, लेकिन बाकी आप लोग रख लेना। और आप लोगों को मैंने बेस्ट सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भी बताया कि अगर आप लोग पांच सब्जेक्ट चूज़ कर रहे हो तो आप लोगों के पास एक जीटी होना चाहिए, तीन डोमेन होना चाहिए और एक होना चाहिए आप लोगों के पास क्या, एक होना चाहिए आप लोगों के पास लैंग्वेज, ठीक है। चलिए, आशा करता हूँ आज वाली क्लास आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। जाने से पहले अगर आप लोग मेरे साथ अभी तक पॉलिटिकल साइंस के टेलीग्राम ग्रुप पे नहीं है तो पॉलिटिकल साइंस के टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन करने के लिए आप लोग मुझे मेल कर सकते हो Khan dot Ayub at the rate Adda twenty four seven dot com पर, और मेल करके बोल सकते हो सर टेलीग्राम ग्रुप में ऐड कर दो, मैं टेलीग्राम ग्रुप में ऐड कर दूंगा। वहाँ पर मैं पीडीएफ्स वगैरह अपलोड करता रहता हूँ, क्वेश्चंस वगैरह पूछता रहता हूँ, डाउट्स वगैरह आप लोगों को सॉल्व करता रहता हूँ। तो आप लोग मेरे साथ जुड़ सकते हो पॉलिटिकल साइंस के टेलीग्राम ग्रुप में। इसके साथ साथ अगर आप लोगों को, आप लोगों ने अभी तक तैयारी नहीं करी है किस चीज़ की, सीयूईटी की, तो सीयूईटी की तैयारी करने के लिए आप लोग जुड़ सकते हो हमारे साथ महापैक में। और महापैक में जुड़ने के लिए आप लोगों को एक कोड इस्तेमाल करना है जो कि है Y seven four two. Y seven four two code आप लोग इस्तेमाल करते हैं, आप लोगों के पंद्रह सॉरी सत्रह से लेकर बीस परसेंट तक का आप लोगों को डिस्काउंट मिलने वाला है। सर किस तरीके से इस बैच को ले सकते हैं हम लोग, तो बैच लेने के लिए आप लोग जा सकते हो डायरेक्टली कहाँ पर, अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की वेबसाइट पर। तो अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की वेबसाइट पर जाइए, यहाँ पे जाइए, यहाँ पर जाकर लिखिए अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन। जैसे अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन लिखेंगे वैसे ही वेबसाइट आ जाएगी। वेबसाइट पे क्लिक करेंगे, जैसे क्लिक करेंगे ऑल कोर्सेज का ऑप्शन आ जाएगा। ऑल कोर्सेज के ऊपर अपन करेंगे click, UG and PG entrance exam का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। सीयूईटी यूजी का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। सीयूईटी आर्ट्स का ऑप्शन आएगा। अगर आप आर्ट्स के स्टूडेंट है तो आर्ट्स पे जाइए, साइंस के स्टूडेंट है तो साइंस पे जाइए, कॉमर्स के स्टूडेंट है तो कॉमर्स पे जाइए। मान लो आप लोग आर्ट्स के स्टूडेंट है तो मैं आर्ट्स पे जाकर दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो अपने पास बैचेस है काफ़ी सारे, ठीक है। जो मैं रिकमेंड करता हूँ बैच वो कौन सा है, वो है विदाउट बुक्स वाला, है ना। ये नया बैच आया है अभी अभी एम्बिशन टू पॉइंट ओ, तो आप लोग इसके साथ भी जुड़ सकते हो। या फिर आप लोग क्या कर सकते हो, महापैक ले सकते हो। इससे आप लोगों को बाकी सारे के सारे बैचेस का ये जो टॉपर चॉइस फॉर सीयूईटी दिख रहा है आप लोगों को, तो इसके साथ जुड़ सकते हो आप लोग। इसमें आप लोगों को English, Hindi, history, geography, political science, economics, legal studies, current affairs, strategy के क्वांट्स और रीजनिंग जैसे सब्जेक्ट्स करवाए जा रहे हैं, जो कि आप लोगों को आपके एग्जाम में बहुत काम आएंगे, ठीक है। इस पर क्लिक करिए ज़रा, देखिए कितने रुपए का बैच है। तो ये वाला बैच जो है हमें दिख रहा है कि सात हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये का है, लेकिन इसको सस्ता करने के लिए अपने पास एक कोड है जो कि मैंने आप लोगों को बताया था। कौन सा कोड, यहाँ जाएंगे और यहाँ जाके लिखें लिखेंगे अपन वाई सेवन फोर टू और इसको अप्लाई कर देंगे। जैसे अप्लाई करेंगे एक हज़ार चार सौ साठ रुपये अपने बच जाएंगे और अपने को ये वाला बैच सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार आठ सौ चालीस रुपये के आसपास मिलने वाला है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट बैच है और ये टॉपर चॉइस है, सबसे ज़्यादा बच्चे इसी बैच से सिलेक्ट होकर निकलते हैं और अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं। इसके साथ साथ अगर आप लोग देखेंगे सी यू टी आर्ट्स में आप लोग जाइए तो अपने पास ये तो बैचेस हो गए। इसके साथ साथ अगर आप लोगों की तैयारी हो चुकी है और आप लोगों को सिर्फ प्रैक्टिस करनी है तो आप लोग टेस्ट सीरीज़ भी ले सकते हो, है ना। यहाँ पर अपने पास इंग्लिश लैंग्वेज और जनरल टेस्ट और ह्यूमैनिटीज़ डोमेन का टेस्ट सीरीज़ है। इसके साथ साथ ह्यूमैनिटीज़ के डोमेन की टेस्ट सीरीज़ है, सिर्फ ह्यूमैनिटीज़ डोमेन की, फिजिकल एजुकेशन की भी टेस्ट सीरीज़ है, साइकोलॉजी की भी टेस्ट सीरीज़ है। मान लो आप लोग क्या है, आप लोग के पास फिजिकल एजुकेशन है या साइकोलॉजी है, या आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ ह्यूमैनिटीज़ डोमेन की क्या लेनी है, आ, टेस्ट सीरीज़ लेनी है, तो आप लोग ये टेस्ट सीरीज़ ले सकते हो। बाय नाउ पे जाइए आप लोग, बाय नाउ पे जाने के बाद यहाँ पे जाइए, यहाँ जाके वाई सेवन फोर टू लिखिए, अप्लाई कर दीजिए, तो ये टेस्ट सीरीज़ आप लोगों को डिस्काउंटेड रेट में मिल जाएगी। एक सौ साठ रुपये अपने बच जाएंगे, सिक्स थर्टी नाइन रुपीज़ में आप लोगों को ये टेस्ट सीरीज़ मिलेगी। इसमें काफ़ी सारी टेस्ट सीरीज़ है जो कि आप लोगों को बहुत हेल्प करेगी आपके एग्जाम से पहले, एग्जाम की प्रिपरेशन में, ठीक है। इसके साथ साथ किसी को बुक्स चाहिए, ई बुक्स चाहिए, तो आप लोग उसके लिए भी क्या कर सकते हैं, जा सकते हैं। ये देखिए ई बुक्स भी है अपने पास और बुक्स भी है अपने पास। बुक्स आप लोगों को आप लोगों के घर तक पहुंचाई जाएगी विदाउट एनी फीस, तो आप लोग इसको भी टारगेट कर सकते हो, ठीक है। आप लोगों को कोई भी डाउट हो, कुछ भी पूछना हो तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं, आप लोग मुझे मेल कर सकते हैं। और मेल करने के लिए आप लोग मुझे मेल कर सकते हैं कहाँ पर, Khan dot I U at the rate Adda twenty four seven dot com पर, है ना। अच्छी अच्छी अपडेट्स और जैसे जैसे नोटिफिकेशन आती रहेगी मैं आप लोगों के साथ जुड़ा रहूँगा, ठीक है। कंप्लीटली आप लोग ट्रस्ट कर सकते हो मुझसे, मेरे पे एकदम बढ़िया तरीके से। आशा करता हूँ ये वाली इन्फो, ये वाली वीडियो जो है बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी होगी आप लोगों को। मिलते हैं अपन अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए मोइन पठान आप सबसे कहता है जय हिंद।